नमस्कार, this question is from IIT Advanced 2020 paper, paper 1, and question is from the section called solid state. Solid state की अगर मैं बात करूं तो सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन अगर आपको कहीं मिलता है IIT ADVANCED जैसे पेपर में भी, तो उसे छोड़ना बनता नहीं है। वो बहुत स्कोरिंग होता है, उसको ध्यान से करोगे तो बड़े प्यार से नंबर खिंच जाते हैं। लिक्विड सॉल्यूशन के क्वेश्चन हुए, सॉलिड स्टेट के हुए, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिससे अगर क्वेश्चन आएगा तो बहुत पॉसिबिलिटी होती है कि बड़े प्यार से क्रैक हो जाएगा। जैसे अगर इसी क्वेश्चन की बात कर लें, ये वैसे मल्टी करेक्ट था, मल्टी करेक्ट में अगर आप पार्शियल मार्किंग भी खींच सके तो भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। तो बहुत ध्यान से करना, एक एक ऑप्शन को करने की कोशिश करो, कम से कम पार्शियल मार्किंग तो खींच, खींच, खींच ही सको आप इसमें, ठीक है। तो ध्यान सुनिएगा, जैसे कि पहला कह रहा है कि empirical formula क्या होगा, तो बहुत बार आपने पढ़ा होगा। जैसे ये है आपके पास एम, ये जो डार्क गोले हैं ये एम है, और जो आपके पास सिंपल सर्कल्स बने हुए हैं ये एक्स है, ठीक है। तो एम कहाँ कहाँ पे मौजूद है आप देख रहे हैं, एम दो फेसेस पे मौजूद है। तो मैं कहूँ कि एम कहाँ कहाँ पे है, एम है टू फेसेस पे, और फेस वाले का आपको पता है कितना कंट्रीब्यूशन होता है, हाफ, जिसकी वजह से एक एम आ रहा है। अच्छा जी, आ, एक्स, एक्स की बात करें, एक्स आपके पास क्या है, एक्स आपके पास चार एजेस पे है, और आपको पता है एजेस वालों का वन फोर्थ कंट्रीब्यूशन होता है, जिसकी वजह से एक्स कितना आ रहा है, एक्स भी वन आ रहा है, जिसकी वजह से empirical formula क्या बन जाएगा, empirical formula simplest formula M X बन जाएगा, जिसकी वजह से सीधा सीधा कम से कम एक ऑप्शन तो सही हुआ हमारा, एक ऑप्शन तो बड़े प्यार से आ गया, तो MX आपका आंसर आ जाएगा, मतलब कि empirical formula MX होना चाहिए। कह रहा है cation M and X have the different coordination geometries, ये गड़बड़ है भाई, आपको याद हो देखो, आ, N A C L type crystal करते थे, C S C L type crystal करते थे, six is to six, eight is to eight आता था, तो ये तो ट्रू होता ही है भाई। जब भी कभी आपके पास वन इज टू वन ratio में जब भी एम और एक्स मिले हुए होंगे तो ऑलवेज उनकी कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, आ, क्या होगी, सेम होगी, उनकी डिफरेंट नहीं होगी। Six is to six, one is to one, वो तो होगा ही ना। तो वो ये गलत दे रखा है भाई, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है, डिफरेंट नहीं होगा, they have different geometrical, uh, coordination geometries, different नहीं होगी, बिल्कुल सेम होगी। अगर ये ऑक्टाहेड्रल होगा तो ये भी ऑक्टाहेड्रल होगा, ये टेट्राहेड्रल होगा तो ये भी टेट्राहेड्रल होगा, ठीक है जी। फोर इज टू फोर होगा या सिक्स इज टू सिक्स होगा, ऐसा करके दोनों का सेम ही रेशियो, सेम ही, uh, रेशियो आना चाहिए, ठीक है जी। वन इज टू वन ratio बनना चाहिए मतलब ये। <clears throat> अच्छा जी, तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है, तीसरा ऑप्शन कह रहा है the ratio of M X bond length to the cubical unit cell length is 0.866। मतलब कि ये कहना चाह रहा है ये वाला बॉन्ड, ये, ये वाला बॉन्ड एम और एक्स का डिस्टेंस कितना होगा, इसकी बात कर रहा है, चाहे ऐसे कह लो, चाहे ऐसे, चाहे ऐसे, चाहे ऐसे, कितना होगा। अच्छा जी, इसको जांचने के लिए हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको जांचने के लिए ना हम लोग एक और बॉक्स बना लेते हैं। लेट्स से मैं थोड़ी देर के लिए एक और बॉक्स बना देता हूँ आपके सामने। तो मान लो कि आपने ऐसा एक और बॉक्स बना रखा है। <clears throat> ठीक है। और ये जो बॉक्स बना रखा है इसमें भी यही कहानी है कि इसमें भी यहाँ पे आपके पास क्या है, यहाँ पे आपके पास ऐसा कुछ बना हुआ है, ठीक है जी। मैंने सेम टू सेम ऐसा यहाँ से लेकर यहाँ तक का एक ये आधा बॉक्स था ना, और आधा मैंने और बना लिया, तो ये पूरा का पूरा if it is A by two A by two, तो A by two A by two मैंने और बना लिया, ये पूरा का पूरा ए है, ठीक है। तो आधा ये आधा ये मिलके पूरा एक बॉक्स बन गया। तो अगर आप इनको ध्यान से फोकस करो, ध्यान से देखो, तो आपको क्या नजर आएगा, अगर ये पूरा पूरा ए है तो ये अगर मैं यहाँ से यहाँ तक का लाइन खींचूं, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक की बॉडी डायगोनल बोलूँ ना इसको, तो ये जो बॉडी डायगोनल मैं बनाऊं, इस बॉडी डायगोनल का कुछ नाम दे दूं, लेट्स से ए बी। तो इस ए बी के बारे में मैं क्या कह सकता हूँ, this A B is equals to root three A होगा ना, body diagonal root three A तो होता ही है। और ये रूट थ्री ए को अगर आप ध्यान से फोकस करो तो बना कैसे कैसे हुआ है, रूट थ्री ऐसे बना हुआ है कि एक आपका सर्कल वाला यहाँ पे है, इनफैक्ट और बड़ा बनाता हूँ मैं, पहले बीच वाला बनाता हूँ, बीच वाला आपका डार्क वाला तो ऐसे बैठा हुआ है, और फिर उसके बाद आपका एक सर्कल ऐसे बैठा हुआ है, एक सर्कल ऐसे बैठा हुआ है। ये है आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक ए बी। ध्यान से आप देखेंगे तो यहाँ से लेकर ए से लेकर बी तक क्या क्या है, एक ये आपका ये वाला सर्कल है जो कि एक्स है, एक ये एक्स है और एम बीच में बैठा हुआ है। तो ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो लेंथ है उसमें ये, ये और ये, ये तीनों एक दूसरे डायरेक्टली टच में होंगे, और ये है आपका ए बी। और ये जो आपका ए बी बना यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कितना है, रूट थ्री ए। और ये एक्चुअली में किसके इक्वल होगा, ये इक्वल होगा आपका आर ऑफ cation anion. अगर मान लो मैं इसको ब्लैक वाले को कैटायन मान लूँ, इसे anion मान लूँ, तो मैं बोलूँ R of anion plus R of cation, R of cation, R of anion. इसका मतलब I can say twice of R of cation plus R of anion, इसके इक्वल होना चाहिए ये, ठीक है जी। जिसके हिसाब से R of cation plus R of anion is equal to under root of three by two. थोड़ा सा दोबारा बनाता हूँ मैं, रुकना एक मिनट। हाँ, under root of three by two A आ रहा है। Under root of three by two अगर आप देखोगे ना तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी पॉइंट एट सिक्स सिक्स ए। तो इसने क्या पूछा था आपसे, इसने पूछा था दी, uh, <clears throat> इसने आपसे पूछा था the ratio of M X bond length to the cubic unit cell edge length is point eight six six. मतलब आपसे यही तो कह रहा था कि इसका this divided by A, this divided by A कितना होगा, तो ए से ए कट जाएगा, तो ये रेशियो कितना आ जाएगा, ये रेशियो पॉइंट एट सिक्स सिक्स आ जाएगा। इसका मतलब है ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही है, पॉइंट एट सिक्स सिक्स आ रहा है।
बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है जी। इसके बाद आपसे कहता है कि the R plus by R minus ये कितना होगा, ये तो कह रहा है radius of cation by radius of anion ratio कितना होगा। तो वैसे अगर देखो तो आपको, अगर ध्यान से देखो ना तो आपको दिख जाएगा। देखो जरा क्या दिख रहा है, अगर इसको मैं क्यू मान लूं जो ये ए मैंने दिखाया, तो ये हर कोने पे एक एक आपका एक्स एटम बैठा हुआ है और बीचों बीच आपका एम एटम फंसा हुआ है। इसका मतलब है कि अगर हर कॉर्नर पे एक एक एटम लगा दूं तो बीच में जो एम्प्टी स्पेस है उसमें आपका एम बैठा हुआ है, तो ये तो क्यूबिकल वॉइड जैसा हुआ ना, ये आपका क्यूबिकल वॉइड पे बैठा हुआ है। और अगर ये क्यूबिकल वॉइड पे बैठा हुआ है तो क्यूबिकल वॉइड का रेडियस रेशियो तो 0.732 होता था, तो 0.414 तो होता नहीं था, तो इसे काट दो, ये गलत है। बाकी अगर आप करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। आप देखो जरा, आपको समझ में आ जाएगा कैसे, ध्यान से देखना जरा, आपको सब, सब समझ में आ जाएगा। आप देखो जरा, आपने यहाँ से एक्सप्रेशन निकाला था, आप कैलकुलेट भी कर सकते हो। R plus by R minus is equals to क्या है, 0.866 ए। और ए क्या है, अगर आप ध्यान से फोकस करो तो ए क्या है, ए यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस है और ये कोने वाले आपस में टच में होंगे, जिसकी वजह से A is equals to twice of R minus होना चाहिए। इसका मतलब है I can say A is equals to twice of R minus होगा, तो A will be equals to R minus R minus twice of R minus. तो I should write, write, write like this कि R plus R minus is equals to 0.866 into twice of R minus. अब आपको पता है ट्वाइस ऑफ आर माइनस कितना होता है, twice of R minus, uh, sorry, आपको पता है कि ट्वाइस ऑफ दिस कितना होता है, ये तो अभी हमने किया था ना ट्वाइस ऑफ दिस, uh, तो ये कितना हो गया था, ये हो गया था आपका 0.732, ये आ जाएगा। तो upon R minus upon R minus, एक सेकेंड एक सेकेंड एक second, this will be 1.732। मैं यही तो कह रहा था, रूट थ्री बाई टू किया था तभी तो 0.866 आया। अब मैं 0.866 को वापस से मल्टीप्लाई बाय टू करूंगा तो रूट टू, रूट थ्री आ जाएगा, मतलब 1.732 आ जाएगा। और आपको पता है ये आपस में कट जाएगा, ये आपस में कट के 1 बन जाएगा, और ये 1 उधर जाके जब माइनस होगा तो R of positive by R of negative कितना आएगा, ये आएगा 0.732। तो ये तो मैंने आपको पहले ही बोला कि रेडियस रेशियो 0.732 आना चाहिए क्योंकि क्यूबिकल वॉइड है, अ, 0.414 नहीं आएगा तो ये गलत हो जाएगा, जिसकी वजह से answer should be option number A and C. ध्यान से देखना इसको, ठीक है। तो answer should be A and C. Thank you, please subscribe ChemShiksha.